Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे परीक्षा वाले प्रश्नों की। दोस्तों क्वेश्चन पूछा जाता है कितने स्टूडेंट पास हुए, कितने फेल हुए, या फिर आपसे पूछा जाएगा कि परीक्षा में कितने स्टूडेंट उपस्थित थे। इस टाइप के जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं परीक्षा वाले, उनकी बात करेंगे दोस्तों आज की वीडियो में। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है आपका, एक परीक्षा में अठहत्तर प्रतिशत लड़के उत्तीर्ण हुए। उत्तीर्ण का मतलब क्या है दोस्तों? पास हुए। यदि एक सौ दस लड़के अनुत्तीर्ण हुए, अनुत्तीर्ण का मतलब है दोस्तों फेल हुए, तो परीक्षा में कुल कितने लड़के उपस्थित थे? ठीक है दोस्तों, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। अठहत्तर प्रतिशत लड़के पास हुए हैं, ठीक है, और पास होने वालों की संख्या कितनी है दोस्तों आपको नहीं पता, ठीक है, लेकिन आपको कितना पता है, एक सौ दस लड़के फेल हुए हैं। पास होने वालों की संख्या नहीं पता है, फेल होने वालों की आपको संख्या पता है। ठीक है, परीक्षा में कुल कितने लड़के उपस्थित थे? ठीक है, जो भी स्टूडेंट होंगे, पास होने वाले, फेल होने वाले, वो सब मिला के परीक्षा में कितने स्टूडेंट थे ये आपसे पूछा गया। तो जितने भी होंगे दोस्तों अपने आप में कितने होंगे, हंड्रेड परसेंट होंगे, दस, बीस, पचास, डेढ़ सौ, दो सौ, जितने भी हों अपने आप में कितने होंगे, हंड्रेड परसेंट। और हंड्रेड परसेंट में से क्या हुआ, अठहत्तर परसेंट लड़के पास हो गए। कितने, अठहत्तर प्रतिशत लड़के क्या हो गए दोस्तों, पास हो गए। ठीक है, अब जब सौ परसेंट में से अठहत्तर परसेंट जब पास हो जाएंगे तो फेल कितने होंगे दोस्तों, फेल होंगे बाईस परसेंट। ये बात आपकी क्लियर है। सौ परसेंट में से अठहत्तर परसेंट पास हो गए तो फेल हो जाएंगे बाईस परसेंट। अब फेल होने वालों की आपको संख्या पता है कितना है, एक सौ दस। तो ये बाईस परसेंट एक सौ दस के बराबर हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? तो ये बाईस परसेंट कितना हो जाएगा, एक सौ दस के बराबर। तो क्या करेंगे दोस्तों, इस बाईस से इस एक सौ दस में भाग दे देंगे। क्लियर है, और सौ से कर देंगे मल्टीप्लाई, आपको कितने स्टूडेंट थे, कितने लड़के थे, ये आपको पता चल जाएगा। क्लियर दोस्तों, इसे आप कटा लेंगे। देखिए बाईस से एक सौ दस पूरा पूरा कितनी बार कटेगा, पाँच बार कटेगा। पाँच का सौ में कर दो मल्टीप्लाई, कितना हो जाएगा, पाँच सौ हो जाएगा। तो कितने लड़के उपस्थित थे, पाँच सौ लड़के उपस्थित थे। क्लियर दोस्तों, उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। ऑप्शन नंबर सी क्या है दोस्तों, आपका सही हो जाएगा। ठीक है, हंड्रेड परसेंट स्टूडेंट में से कितने पास हुए, अठहत्तर परसेंट, तो फेल कितने होंगे, बाईस परसेंट। और बाईस परसेंट कितने दे रखे हैं आपको, एक सौ दस, तो बाईस परसेंट बराबर एक सौ दस। ठीक है, तो इस बाईस से इस एक सौ दस में भाग दे देंगे, सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, एक परीक्षा में कमल ने सत्तर परसेंट अंक प्राप्त किए, उसे चार विषयों में से तीन विषयों में इक्यासी, छियासठ तथा इकसठ परसेंट अंक मिले, तो चौथे विषय में उसे कितने अंक मिले? ठीक है दोस्तों, देखिए एक पेपर हमने माना सौ नंबर का, क्लियर है, तो चार पेपर कितने के हो गए दोस्तों, चार सौ के हो जाएंगे।
एक पेपर 100 नंबर का, ठीक है, तो चार पेपर कितने के हो गए, 400 नंबर के हो गए, ठीक है, क्योंकि कितने की बात हो रही है, चार विषयों में से तीन विषयों में उसे कितने मिले हैं, इतने नंबर मिले हैं चार विषयों में से। तो 400 का क्या निकालेंगे आप, 70% निकाल लीजिए, क्योंकि 70% अंक प्राप्त किए हैं, तो 400 का आप 70% निकाल लो, बट्टे कितना, 100 हो जाएगा। ये वाले जीरो से ये वाला जीरो गया आपका, ये वाले से ये वाला गया, ठीक है। चार सत्ते कितना होता है दोस्तों, 28 होता है, और एक ये जीरो मतलब 280। तो उसने 400 में से कितने अंक प्राप्त किए हैं दोस्तों, 280 अंक कितने प्राप्त किए हैं। देखिए मैं आपको फिर समझाता हूँ कितने विषय की बात हो रही है, चार विषय की, ठीक है, चार विषय की बात हो रही है। एक पेपर आपका 100 नंबर का होगा, तो चार विषय कितने के हो जाएंगे, 400 के हो जाएंगे। क्लियर है। तो 400 में से उतने क्या किया है, 70% अंक प्राप्त किए हैं, तो 400 का 70% कितना हो जाएगा, 280। क्लियर दोस्तों, देखिए चार का कितना हो गया, 280। क्लियर है। और तीन विषयों का आपको दिया गया है, कितने का, ये तीन विषयों का आपको दिया गया है, कितना है इनको जोड़ लीजिए, इक्यासी, छियासठ और इकसठ, ये तीनों को मिला के कितना हो जाएगा दोस्तों, 208 हो जाएगा। चार विषय के कितने हैं, 280 हैं, आपने पता किया है, और तीन विषय के आपको दे रखे हैं, तो चार विषय में से तीन का माइनस कर देंगे तो एक ही तो बचेगा यहाँ पर। क्लियर है। चार में से तीन का माइनस करेंगे तो एक बचेगा। पूछा क्या गया, चौथे विषय में उसे कितने अंक मिले, तो चार में से तीन माइनस कर देंगे, एक बचेगा, वही आपका चौथा होगा। तो 280 में से जब आपका 208 जाएगा तो कितना बचेगा दोस्तों, बहत्तर बचेगा। क्लियर है। चौथे विषय को कितने मिलेंगे, बहत्तर मिलेंगे, यही आपका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। कितने प्रतिशत, बहत्तर प्रतिशत। क्लियर दोस्तों, उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चन भी आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, एक परीक्षा में 900 लड़कियां तथा 1100 लड़के बैठे हैं, इनमें से 40% लड़कियां तथा 50% लड़के पास हुए, तो कुल कितने प्रतिशत विद्यार्थी फेल हुए। देखिए फेल होने वालों की संख्या पूछा आपसे, और वो भी प्रतिशत में, ठीक है। देखिए लड़कियां कितनी हैं, लड़कियां हैं 900, क्लियर है। और लड़के कितने हैं, लड़के हैं दोस्तों आपके पास 1100, ठीक है दोस्तों। अब कह क्या रहा है क्वेश्चन कि इनमें से 40% तो लड़कियां पास हुई हैं, ठीक है, तो 900 का आप क्या करेंगे, 40% निकाल लो, ठीक है। 900 का 40%, ये जीरो से ये वाला जीरो गया, ये वाले से ये वाला जीरो गया, तो बचेगा क्या, चार नेम छत्तीस हो जाएगा और एक ये जीरो मतलब 360। तो लड़कियां कितनी पास हुई हैं, 360, और लड़के कितने पास हुए हैं, 50%। तो आप 1100 के क्या करिए, 50% निकाल लीजिए, ठीक है। ये वाले जीरो से ये गया, ये वाले से ग्यारह पच्चीस कितना होता है, 55 होता है, और एक जीरो तो 550। तो लड़के पास हुए हैं 550, लड़कियां पास हुई हैं 360। क्या करेंगे, दोनों को प्लस कर लेंगे, प्लस कर लीजिए, तो ये हो जाएगा 360 और 550, ये हो जाएगा दोस्तों आपका 910, ठीक है। इधर कितने स्टूडेंट हैं, 900 1100 को प्लस करेंगे कितना हो जाएगा, दो हज़ार हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए इसमें एक बात आपको ध्यान रखनी है। ठीक है, आपसे पूछा क्या गया है, कुल कितने प्रतिशत विद्यार्थी फेल हुए। जितने भी विद्यार्थी थे उसमें से फेल होने वालों की संख्या पूछा है, चाहे वो लड़की हो चाहे लड़का। ठीक है, विद्यार्थी का मतलब क्या है, लड़का लड़की दोनों शामिल। यदि ये पूछ लेता है कि कितने प्रतिशत लड़के फेल हुए या लड़कियां फेल हुई, ठीक है, तो अलग बात थी, लेकिन इसमें पूछा विद्यार्थी। ठीक है, तो लड़का लड़की मतलब दोनों। अब देखिए पास कितने हुए हैं, नौ सौ दस, तो फेल कितने हुए होंगे दोस्तों, तो दो हज़ार स्टूडेंट थे, दो हज़ार स्टूडेंट्स में से नौ सौ दस पास हो गए, तो फेल कितने हुए, दो हज़ार में से माइनस कर दो नौ सौ दस को, तो पास होने की जगह फेल होने का आपको पता चल जाएगा। दो हज़ार में से नौ सौ दस को माइनस कर देंगे तो कितने फेल हुए आपको ये पता चल जाएगा। ठीक है, तो दो हज़ार में से दोस्तों क्या करेंगे, नौ सौ दस को माइनस कर देंगे। क्लियर है, ये जीरो से जीरो गया, यहाँ दस में से एक जाएगा कितना बचेगा, नौ बचेगा, नौ में से नौ जाएगा जीरो, और यहाँ कितना बचेगा एक, तो एक हज़ार नब्बे। कितने स्टूडेंट फेल हुए हैं दोस्तों, एक हज़ार स्टूडेंट, एक हज़ार नब्बे स्टूडेंट फेल हुए हैं। लेकिन एक हज़ार नब्बे नहीं पूछ रहा है, आपसे पूछ रहा है प्रतिशत में कि कितने प्रतिशत, प्रतिशत में पूछ रहा है। तो क्या करेंगे दोस्तों, इस एक हज़ार नब्बे में डिवाइड कर देंगे दो हज़ार से, जितने स्टूडेंट हैं उतने से आप क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। और प्रतिशत के लिए क्या करेंगे दोस्तों, इंटू हंड्रेड। किसी को भी आपको प्रतिशत में चेंज करना है तो मल्टीप्लाई कर देते हैं सौ से। क्लियर दोस्तों, देखिए ये दो जीरो से आपके ये दो जीरो कट जाएंगे और इस वाले जीरो से आपका ये वाला जीरो भी कट जाएगा। क्लियर है, इससे इसको काट दीजिए, इससे इसको काट देंगे कितनी बार जाएगा, दो पंजे, दो पंजे दस चला जाएगा। क्लियर है, ये चला जाएगा दो चौके आठ चला जाएगा। क्लियर है, दो चौके आठ गया, कितना बचेगा, एक बचेगा यहाँ पर। क्लियर है दोस्तों, और कितना हो जाएगा दोस्तों, नहीं जाएगा तो पॉइंट लग जाएगा, एक की जगह कितना हो जाएगा दस, तो दो पंजे दस हो जाएगा। क्लियर है, चौवन पॉइंट पाँच प्रतिशत स्टूडेंट क्या हुए हैं दोस्तों, फेल हुए हैं। यही आपका सही आंसर हो जाएगा। यदि आपसे पूछा जाता पास होने वालों की संख्या, आपसे यदि पूछा जाता है कि कितने प्रतिशत पास हुए हैं, तो इस दो हज़ार से पास होने वाली संख्या में डिवाइड दे देते, मतलब दो हज़ार से क्या करते, डिवाइड इंटू क्या करते दोस्तों, हंड्रेड करते। यहाँ दो जीरो से ये दो जीरो कट जाता, इस वाले जीरो से ये वाला जीरो कट जाता, दो से नाइन्टी वन को काट देते, दो चौके आठ कट जाता, दो चौके आठ, एक बचा ग्यारह हो जाएगा, दो पंजे दस, यहाँ कितना बचा एक नहीं जाएगा तो पॉइंट लगा लेंगे, दस हो जाएगा, दो पंजे दस, तो पैंतालीस पॉइंट पाँच प्रतिशत पास होने वालों की संख्या है। ठीक है दोस्तों, पैंतालीस पॉइंट पाँच प्रतिशत क्या है, पास होने वालों की संख्या, और चौवन पॉइंट पाँच क्या है दोस्तों, फेल होने वालों की संख्या। क्लियर दोस्तों, बात समझ में आ गई। आप ऑप्शन को चेक करेंगे तो ऑप्शन में दोस्तों चौवन पॉइंट पाँच नहीं लिखा हुआ है, चौवन पॉइंट पाँच नहीं लिखा हुआ है, लेकिन आपका जो आंसर है वो चौवन पॉइंट पाँच है। यहाँ पर दोस्तों चौवन पॉइंट पाँच लिखना भूल गए हैं गलती से, लेकिन आपका जो सही आंसर होगा वो यही होगा, चौवन पॉइंट पाँच प्रतिशत, क्योंकि फेल होने वालों की संख्या पूछी है। तो फेल कितने हुए हैं, चौवन पॉइंट पाँच प्रतिशत, और पास होने वाले की पूछ लेता तो क्या होता, पैंतालीस पॉइंट पाँच प्रतिशत। क्लियर दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपका, एक छात्र को परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए 36% अंक प्राप्त करने थे, उसने चौवन परसेंट अंक प्राप्त किए तथा 9 अंकों से फेल हो गया। पूर्णांक ज्ञात कीजिए। पूर्णांक का मतलब है दोस्तों वो पेपर हमें पता करना है कितने नंबर का पेपर था। ठीक है दोस्तों, देखिए कोई भी पेपर हो, कितने भी नंबर का हो, अपने आप में हंड्रेड परसेंट होगा। पचास, चालीस, तीस, पैंतीस, कितने भी नंबर का पेपर हो, अपने आप में क्या होगा, हंड्रेड परसेंट होगा। इस हंड्रेड परसेंट में से उसे चाहिए थे कितने, छत्तीस परसेंट चाहिए थे पास होने के लिए। क्लियर है, पास होने के लिए चाहिए थे छत्तीस परसेंट, लेकिन उसने कितने पास प्राप्त किए, उसने प्राप्त किए चौबीस परसेंट। ठीक है, और चौबीस परसेंट प्राप्त किए और फेल कितने से हो गया, कितने अंक प्राप्त किए, चौबीस परसेंट, फेल हो गया है वो नौ अंकों से। क्लियर दोस्तों, क्या हुआ है वो नौ अंक से फेल हो गया। क्लियर दोस्तों, नौ अंक से क्या हो गया, फेल हो गया। अगर ये नौ अंक इसे मिल जाते लड़के को तो ये पास हो जाता। ठीक है, और नौ अंक इसे मिल जाते तो ये किसके बराबर हो जाते, छत्तीस परसेंट के बराबर हो जाते, क्योंकि छत्तीस परसेंट पे क्या हो रहा है, वो पास हो रहा है। तो ये छत्तीस परसेंट बराबर कितना हो जाएगा, चौबीस प्लस नौ हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, क्योंकि उसे पास होने के लिए छत्तीस परसेंट चाहिए और चौबीस परसेंट उसने प्राप्त किए हैं और नौ अंकों से फेल हो गया है। अगर ये नौ अंक इसे और मिल जाते तो ये पास हो जाता, तो पास हो जाता तो कितने अंक हो जाते इसके, छत्तीस परसेंट। तो छत्तीस परसेंट बराबर चौबीस प्लस नौ हो गया, चौबीस परसेंट प्लस नौ। क्लियर है। अब देखिए इसका हम पक्षांतर करेंगे, जब इसका पक्षांतर होगा तो क्या होगा, ये चौबीस इधर आ जाएगा, छत्तीस में से माइनस हो जाएगा, तो छत्तीस में से चौबीस माइनस हो जाएगा तो कितना बचेगा, बारह प्रतिशत बचेगा। इधर क्या बचेगा, नौ बचेगा। क्लियर दोस्तों, इधर क्या बचा, नौ। अब देखिए इसको आपसे पूछा क्या गया, आपसे पूछा गया है कि पूर्णांक ज्ञात करो। क्लियर दोस्तों, आपसे क्या पूछा गया है, पूर्णांक ज्ञात करो। ठीक है, तो पूर्णांक आप ज्ञात कर लेंगे। क्लियर दोस्तों, अब देखिए आपको कितने बचा है, इधर नौ, इधर बारह, इधर नौ, चौबीस कट गया छत्तीस में से, क्योंकि इधर आके ये माइनस हो जाएगा, तो छत्तीस में से चौबीस गया, बारह परसेंट। क्लियर है। अब आपसे पूछा गया है कि पूर्णांक ज्ञात करो, तो पूर्णांक ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, इस नौ में इस बारह से आप डिवाइड दे देंगे और मल्टीप्लाई कर देंगे दोस्तों हंड्रेड से, बस आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर दोस्तों, बात समझ में आ गई। अब देखिए इसे कटा लीजिए, तीन त्रिक का नौ, तीन चौके बारह, चार से सौ कितनी बारी कटेगा, पच्चीस बारी कटेगा, तीन का पच्चीस का मल्टीप्लाई कर दो, सेवेंटी फाइव आपका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आपका दोस्तों यहाँ पर सही हो जाएगा।
क्लियर दोस्तों, सौ परसेंट होंगे अपने आप में। क्लियर, सौ में से छत्तीस परसेंट चाहिए था पास होने के लिए, लेकिन चौबीस अंकों से मिले हैं और नौ अंकों से फेल हो गया। अगर ये नौ अंक से मिल जाते तो पास हो जाता। ठीक है, कितने पे पास होता है? छत्तीस पे। तो ये छत्तीस परसेंट चौबीस प्लस नौ के बराबर हो जाएगा। तो छत्तीस में से जब चौबीस चला जाएगा, पक्षांतर होकर कट जाएगा, तो बारह पर से बचेगा। इधर क्या बचा? नौ। तो इस बारह से इस नौ में डिवाइड कर दो, मल्टीप्लाई कर दो सौ से, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आपका अच्छा क्लियर हो गया होगा। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।